Hi guys, this is Bibhudatta from sahootechnoguide. तो आज का ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपका मोबाइल फ़ोन को आप एक रिमोट टाइप का कैसे यूज़ करेंगे आपका Amazon Fire TV Stick में। So let's start. तो ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ बता देता हूँ, जैसे कि अगर आप एक Amazon Fire TV Stick purchase करते हैं या आपके पास एग्जिस्टिंग एक है तो उसमें एक रिमोट रहता है, वो रिमोट में आप सब कुछ कर सकते हैं। अगर आप आपका मोबाइल फ़ोन को एक रिमोट बनाते हैं Amazon Fire TV Stick का, तो इसमें आपको कुछ एडेड एडवांटेज मिल जाता है। नॉर्मली जैसे हमारा घर में छोटे बच्चे रहते हैं, वो कभी कभार रिमोट को किधर रख देते हैं और टीवी ऑन करने के टाइम में वो मिलता नहीं है, तो वो जगह में आप आपका मोबाइल फ़ोन को एक रिमोट टाइप का यूज़ कर सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट जो है, अगर आप मोबाइल फ़ोन को एक रिमोट टाइप का यूज़ करते हैं तो उसमें आसानी से आप टाइप कर सकते हैं। नॉर्मली जैसे हम कोई भी एप्लीकेशन के अंदर जाते हैं तो उसमें एक वर्चुअल कीबोर्ड आता है जिसमें ABCD सीक्वेंस में रहता है, तो वो जगह में हमको टाइप करने के लिए काफ़ी टाइम लेता है और अनकम्फर्ट भी होता है। तो अगर आप आपका मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हैं रिमोट टाइप का, तो उसमें मोबाइल फ़ोन का कीबोर्ड में आप आराम से टाइप कर सकते हैं, वो भी डिस्प्ले हो जाएगा आपका टीवी में। तो ये काफ़ी आसान हो जाता है। तो इसको आप आपका फुल एच डी या फोर के कोई भी Amazon Fire TV Stick में यूज़ कर सकते हैं। और ये आपका सभी मोबाइल से चलता है, जैसे कि Android मोबाइल फ़ोन हुआ, टैबलेट हुआ या आईफोन या आईपैड, सभी से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दो डिवाइस लिया हूँ, ये आईपैड है एंड ये Android का फ़ोन है। तो ये दोनों में आपको सर्च करना है firetv. तो यहाँ पे ये एप्लीकेशन आ गया सेम, अभी हम यहाँ पे टाइप करते हैं। तो ये एप्लीकेशन जो है ये ऑफिशियल एप्लीकेशन है Amazon Fire TV Stick का। तो ये आपको दो प्लेटफॉर्म में मिल जाता है, मीन्स Android में भी मिल जाता है एंड iOS में भी मिल जाता है। तो ये दोनों हम यहाँ पे इंस्टॉल कर देते हैं। तो ये पहला प्रोसेस में आपको पहले ये एप्लीकेशन जो है आपका मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर देना है। तो ये इंस्टॉल हो जाने के बाद दोनों का इंटरफेस सेम रहता है। तो Android में जो भी स्क्रीन आपको दिखेगा सेम टू सेम आपको आईफोन एंड आईपैड में भी दिखेगा। तो पहले हम Android फ़ोन में इसको ऑपरेट करेंगे और बीच में मैं चेंज करके आईपैड से भी आपको कंट्रोल करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे ये दोनों एप्लीकेशन ओपन हो गया। तो यहाँ पे आपको आपका डिवाइस में साइन इन करना है। तो यहाँ पे साइन इन करने के लिए आपको अमेजन का यूजर नेम एंड पासवर्ड ये दोनों डालना पड़ेगा। वो होने के बाद ये लॉगिन हो जाएगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉगिन होने के बाद ये ऑटोमेटिक सर्चिंग कर देता है डिवाइस को। यहाँ पे विभुदत्त firetv यहाँ पे ये ऑटोमेटिक आ गया। सेम आपका iOS device पे भी रहता है। तो यहाँ पे लॉगिन हो जाने के बाद भी यहाँ पे सर्चिंग firetv डिवाइसेस आ रहा है और यहाँ पे भी सेम आ गया विभुदत्त firetv. तो उसके बाद अभी हम जाते हैं टीवी के पास। तो यहाँ पे हमारा टीवी जो है हम ऑन कर दिए। तो जैसे मैं मोबाइल फ़ोन में आपको दिखाया था, यहाँ पे विभुदत्त firetv यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे हमको क्लिक करना है। तो ऊपर ये कनेक्टिंग यहाँ पे शो कर रहा है, मीन्स ये कनेक्ट कर रहा है। तो आपको एक चीज ध्यान देना है, जैसे कि आपका Amazon Fire TV Stick जो वाईफाई में रहेगा सेम आपका मोबाइल फ़ोन भी कनेक्ट होना जरूरी है। तो देखिए यहाँ पे कनेक्टिंग होने के बाद यहाँ पे एक मैसेज आ गया। तो आपको ये जो कोड है आपका मोबाइल फ़ोन में यहाँ पे वो कोड को डालना है। जैसे यहाँ पे 9862 है, तो यहाँ पे 9862, तो ये डाल देने के बाद यहाँ पे ये ऑटोमेटिक जो है ये ले जाएगा। तो देख सकते हैं वो मैसेज भी गायब हो गया और यहाँ पे ऐसे कुछ स्क्रीन आ रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि मिडिल में ये जो है ये होम स्क्रीन है और ये बैक है, ये मेन्यू है, तो ये पॉज एंड प्ले है, ये फॉरवर्ड है, ये रिव्यू है। और नेक्स्ट यहाँ पे सेटिंग रहता है, जैसे कि सेटिंग में आप जा सकते हैं या स्लीप, जैसे स्लीप प्रेस किए तो टीवी जो है वो स्लीप मोड में चला गया। तो यहाँ पे फिर से स्लीप में क्लिक करें या दूसरा किधर भी क्लिक करें तो ये फिर से चालू हो गया। और यहाँ पे सेटिंग रहता है, तो आप आपका टीवी का सेटिंग देख सकते हैं, यहाँ पे ये ओपन हो गया। एंड यहाँ पे आपका एप्लीकेशन शो करेगा, जैसे कि ये टीवी में जो जो एप्लीकेशन है Amazon Fire TV Stick के अंदर, तो वो सब कुछ यहाँ पे शो कर देता है। तो फर्स्ट टाइम यहाँ पे थोड़ा टाइम लेता है, उसके बाद आपका एप्लीकेशन जो है यहाँ पे शो करता है। तो आप देख सकते हैं इतना सारा एप्लीकेशन इसमें इंस्टॉल है। और नेक्स्ट यहाँ पे कीबोर्ड, जो कीबोर्ड मैं आपको बता रहा था, तो ये कीबोर्ड यहाँ पे है और आप आपका Android फ़ोन या आईफोन का जो कीबोर्ड है यहाँ पे भी टाइप करके उसमें यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे है माइक, जैसे कि फर्स्ट टाइम अगर आप माइक को पुल करते हैं तो यहाँ पे आपको परमिशन देना है, अलाउ करेंगे तो यहाँ से आप वॉइस सर्च कर सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे जो माइक्रोफोन का बटन है उसको आपको नीचे पुल करना है, ओपन यूट्यूब। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे यूट्यूब ओपन हो गया। तो ये हो गया उसका सभी आइकन का। अभी हम बात करते हैं बीच में जो ट्रैक पैड टाइप का दिखाता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो ये जो ट्रैक पैड है इसके अंदर सब कुछ होता है। जैसे कि यहाँ पे मैं हाथ रखता हूँ, इसको अगर आगे करता हूँ तो देखिए वहां पे मूवमेंट होता है, मीन्स नेक्स्ट जाता है।
अगर इसको डाउन करता हूँ तो ये कंटेंट जो है नीचे आता है, मीन्स पेज आप स्क्रॉल कर सकते हैं डाउनवर्ड। और यहाँ पे अगर मैं आगे जाता हूँ तो ये नेक्स्ट नेक्स्ट जाता है, मीन्स राइट साइड जाता है, और ये साइड करने से ये लेफ्ट होता है, और यहाँ पे ऑफ करने से ऑफ होता है। तो जो भी कंटेंट आपको चाहिए तो वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो सेम मैं अभी आपको आईपैड में दिखाता हूँ। आईपैड में भी सेम है, इंटरफेस भी आपको सेम मिलता है और यूज भी आप सेम टाइप का कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, जैसे विभुदत्त firetv आता है, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो ये डिवाइस पे भी हम फर्स्ट टाइम किए तो यहाँ पे इसलिए कोड आ गया। तो यहाँ पे मैं सिक्स नाइन फाइव फोर ये कोड दे देता हूँ। तो सेम यहाँ पे भी सेम पेज आ गया, जैसे आप देख सकते हैं स्क्रीन में सेम पेज आ गया। इसमें भी हम लेफ्ट राइट कुछ भी कर सकते हैं। और कोई भी डिवाइस में फर्स्ट टाइम अगर आप ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो आपको परमिशन देना पड़ेगा माइक्रोफोन का, तो उसके बाद ही आप वॉइस कमांड दे सकते हैं। तो जैसे मैं आपको बता रहा था, यहाँ पे अगर हम सर्च बटन में जाते हैं, यहाँ पे कुछ सर्च करते हैं तो आप एक क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे आपका डिवाइस का कीबोर्ड यूज करके आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे sahoo technoguide टाइप करता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे आराम से टाइप हो गया। तो यहाँ पे अगर आप रिमोट से टाइप करते हैं तो यहाँ पे एल टाइप किया, अगर उसके बाद कोई दूसरा अल्फाबेट में आते हैं उसके बाद फिर से नेविगेट करते हैं तो आपको थोड़ा बहुत दिक्कत होता है। बट यहाँ पे अगर आप टाइप करते हैं आपका डिवाइस से तो यहाँ पे इजीली आप टाइप कर सकते हैं। तो मैं कितना कम टाइम में इसको टाइप कर दिया, बट अगर आप जाते हैं रिमोट में इसको टाइप करने तो ये काफ़ी टाइम भी लेता है। तो उसके बाद आप कोई भी कंटेंट में आके यहाँ पे प्ले कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे इसको प्ले कर दिया। तो यहाँ पे अगर आप कोई भी वीडियो देखते हैं तो अगर आपको आगे पीछे करना है, जैसे स्क्रॉलिंग करना है, फॉरवर्ड करना है कुछ आगे, तो उसके लिए भी आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे हाथ रखा और थोड़ा आगे गया तो यहाँ पे आ गया अभी हमारा मेन नेविगेशन। तो यहाँ से हम थोड़ा आगे जाते हैं तो ये आगे थोड़ा फॉरवर्ड कर देता है। तो आप देख सकते हैं ये धीरे धीरे फॉरवर्ड हो रहा है। तो जैसे कोई भी मूवी वगैरह आप देखते हैं तो आप आगे पीछे भी कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये आगे पीछे भी हो रहा है। तो इसको यूज करने के बाद आप काफी आसानी से टाइप कर सकते हैं, नेविगेट कर सकते हैं और आपका रिमोट का जो जो फीचर्स है उसको भी यूज कर सकते हैं। बस आपको एक चीज ध्यान देना है, जैसे कि आपका जो घर का ब्रॉडबैंड है, वाईफाई है, उसमें दोनों डिवाइस कनेक्टेड होना चाहिए। जैसे कि आपका Amazon Fire TV Stick and आपका मोबाइल फोन, जो भी iOS हुआ या Android हुआ, ये दोनों अगर एक ही नेटवर्क में है तो ही ये काम करेगा। अदरवाइज अगर आपका वाईफाई कनेक्ट नहीं है, आप बाहर चले गए, मोबाइल नेटवर्क से आपका मोबाइल फ़ोन चल रहा है तो वहाँ पे ये काम नहीं करेगा, ये कनेक्ट ही नहीं होगा। तो और एक चीज़ आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ, जैसे कि ये एप्लीकेशन आप जब तक यूज़ कर रहे हैं, आप एक बार बैक कर दिए, फिर से अगर आपको ये रिमोट आपका मोबाइल में ओपन करना है, फिर से आपको इसको कनेक्ट करना पड़ेगा। मीन्स ये एप्लीकेशन के ऊपर जाते हैं तो फिर से आपको एक क्लिक करके कनेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ये काम करेगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको भी लाइक कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahoo technoguide. आपका दिन शुभ हो।